Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले एनएमडीसी लिमिटेड के बारे में। तो ये शेयर मैं काफ़ी पहले होल्ड करता था और इसने मुझे लॉन्ग टर्म में कितना प्रॉफिट दिया ये मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ और मेरी जर्नी किस तरीके की रही है ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो एंड तक देखो और वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करना। तो सबसे पहले कंपनी का वेबसाइट देख लेते हैं और वेबसाइट में हमको नज़र आ रहा है कि कंपनी का ये बिज़नेस क्या है। तो एनएमडीसी ये इंडिया की लार्जेस्ट आयरन और प्रोड्यूसर है, ठीक है, जो आयरन प्रोड्यूस करती है और इको फ्रेंडली माइनर है ये। और यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे इसका ओवरव्यू में तो ये कंपनी के बारे में बताया कि 1958 से है, गवर्नमेंट कंपनी है, पब्लिक सेक्टर कंपनी है और ये यहाँ पर सिंगल लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है कंट्री के अंदर। हमारे देश की ये सबसे बड़ी कंपनी है जो ये आयरन बनाती है, ठीक है, आयरन प्रोड्यूस करती है, ठीक है। और यहाँ पर largest one of the producer in the world भी है, टेंथ लार्जेस्ट है, दसवें नंबर पे आती है वर्ल्ड के अंदर। और ये डायमंड्स के अंदर भी ये मैकेनाइज करती है, operate and the only mechanise diamond mine South East Asia के अंदर और इन द वर्ल्ड के अंदर भी है one of the most mechanise and low cost producer of iron, ठीक है। तो ये कंपनी का बिजनेस है और यहाँ पर ये इनके विजन मिशन सारी चीज़ें आपको यहाँ पर नज़र आ जाएंगी, ठीक है। तो कम्प्लीटली ये चीज़ें कब पढ़ना है हमको कि अगर हमको ये कंपनी में और भी लॉन्ग के लिए जाना है, काफ़ी लॉन्ग टर्म के लिए जाना है, तो सारी चीज़ें हमको देखनी चाहिए, एक बार पढ़नी चाहिए, क्योंकि इन्वेस्ट करने से पहले आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। इनके प्रोजेक्ट्स देख लो, ठीक है। तो ये इनके प्रोजेक्ट्स है एनएमडीसी का और यहाँ पर माइनिंग होती है, ठीक है, प्रोड्यूस होता है आयरन। और ये इनकी जर्नी यहाँ पर इन्होंने बताई है नाइनटीन नाइन्टी एट में क्या हुआ, फिर उसके बाद 2002 में। तो ये सारी चीज़ें आप इसके वेबसाइट से देख ले देख सकते हो, ठीक है। तो हम ज़्यादा इस पर टाइम वेस्ट नहीं करेंगे और सीधा हम इसका बिज़नेस देखेंगे कि इसका बिज़नेस कैसा है। बिज़नेस यानी में फंडामेंटली ये कैसा है, ये सेल्स और प्रॉफिट कितना कर लेती है, ये भी चीज़ें मैं आपको स्क्रीनर से दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर स्क्रीनर इसके बारे में क्या-क्या बता रहा है यहाँ पर देख लो। फिलहाल तो शेयर का प्राइस ही देख लो, 133 का प्राइस है, 133 का प्राइस है एनएमडीसी का।
N S C B S E दोनों पर है, ये ट्रेड करती है और ये नवरत्न कंपनी में से एक है, ठीक है। और यहाँ पर मार्केट कैपिटल देखो थर्टी एट थाउजेंड करोड़ या थर्टी नाइन थाउजेंड करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटल है। और ये फ़िलहाल यहाँ पर इसका लो देखो 99 यानी 100 के आसपास था लो, और ये 175 का हाई मार चुका है। और पाँच का पी आ रहा है, काफ़ी अट्रैक्टिव प्राइस है, इसका वैल्यूएशन काफ़ी सस्ता आ रहा है, बुक वैल्यू अच्छा है, डिविडेंड तो देखो लगभग बहुत बेटर दे रही है। अगर आप जस्ट डिविडेंड के वजह से सेफ इन, इनकम सोच के अगर आप वन लाख भी इन्वेस्ट करते हो तो समझ लो कि आपका जो इन्वेस्टमेंट है उस पर ग्यारह टका आपको आराम से मिल जाएगा, ठीक है। तो वन लाख पे ग्यारह टका कितना होता है देख लो, लगभग ग्यारह हज़ार रुपये आपको साल का ऐसे ही मिलने वाला है। अगर वही पैसा जस्ट बैंक के सेविंग अकाउंट में रहेगा तो साढ़े तीन हज़ार मिलेगा। तो समझ लो कि आपको ये बैंक सेविंग या एफडी से भी बेटर ये डिविडेंड ही आपको देगा, जो आपके बैंक अकाउंट में हमेशा आते रहेगा। तो जितना ज़्यादा पैसा उतना आपके लिए डिविडेंड का फ़ायदा है यहाँ पर, ठीक है। तो ये एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि ये डिविडेंड अच्छी देती है और most of government companies dividend काफ़ी अच्छी देती है। और कंपनी का आरओई और आरओसी बहुत बेहतर है, ठीक है। आरओसी और आरओई मोस्ट ऑफ लोगों को पता नहीं होता, लेकिन एक मुझे कमेंट में आया था कि हमको आरओसी आरओई सब पता है, तो किसी एक दो लोगों को पता होने से दुनिया को पता नहीं होता। तो ये मैं चीज़ रिपीट कर देता हूँ कि आरओसी और आरओई मोस्ट ऑफ लोगों को नहीं पता होता है। मैंने देखे है कि मेरे फ्रेंड लोग जो भी होते हैं, जो इन्वेस्ट करते हैं या कोई भी होता है, तो मोस्ट ऑफ लोग पूछते हैं कि ये चीज़ क्या होती है, वो चीज़ क्या होती है। तो मैं उन लोगों के लिए बताने की कोशिश करता हूँ जिनको कुछ नहीं पता होता है, शेयर मार्केट में नए हैं। तो जो ऑलरेडी स्मार्ट है उनको यूट्यूब चैनल पे, किसी भी चैनल पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, मुझे ये लगता है। तो मैं उन लोगों के लिए मेन काम कर रहा हूँ जो जिनको मार्केट के बारे में ज़्यादा नहीं पता। अगर जिसको पहले से सब कुछ पता है तो उनको ज़रूरत ही नहीं पड़नी चाहिए कि किसी चैनल पे जाके खुद अ, सुने, एनालाइज सुने, क्या कुछ चीज़ें क्या बता रहा है वो देखे, क्योंकि ऑलरेडी उनको सब पता है, वो अपने प्रॉफिट कमाने के चक्कर में लगने चाहिए या जहाँ से उनको ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है वहाँ पर जाना चाहिए। तो इम्पोर्टेंट है कि मैं मेरी जर्नी बता रहा हूँ और मेरा मेन मोटिव है कि उन लोगों तक पहुँचे जो चीज़ें उनको समझ नहीं आती है, ठीक है। ये टेक्निकल चीज़ें नहीं समझ में आती है, नहीं तो बहुत इजी लगता है चीज़ें, लेकिन जो जिसको पता है उसके लिए इजी है, जिसको कुछ भी नहीं पता उनके लिए सारी चीज़ें डिफ़िकल्ट है कि आरओसी क्या होता है, पी क्या होता है, बुक वैल्यू क्या होता है। तो ये सारी चीज़ें मैं बताने की, डिविडेंड यील्ड क्या होता है, मोस्ट ऑफ हम भी जब नए थे हमको भी ये सारी चीज़ें कुछ नहीं पता थी ये क्या होता है, ठीक है। तो ये यही चीज़ें मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो आप कमेंट में डालने से पहले सोचो कि आपके सिर्फ एक इंसान के लिए नहीं बताया जा रहा है, तो जो भी और भी लोग होंगे उनके लिए ये चीज़ें बताई जा रही है। तो आरओई और आरओसी जो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड यानी डेट कैपिटल इक्विटी कैपिटल, ठीक है, जो कंपनी का डेट कैपिटल यानी कर्जा कंपनी ने जो लिया और इक्विटी कैपिटल यानी ये, तो इस पर कंपनी देखो अच्छा खासा रिटर्न जनरेट कर रही है। और रिटर्न ऑन इक्विटी यानी ये इक्विटी फंड पे देखो कंपनी भी 29% का रिटर्न जनरेट कर रही है, तो रिटर्न्स काफ़ी अच्छे जनरेट कर रही है। फेस वैल्यू एक रुपये का है, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम देखेंगे एक साल के चार्ट्स, तो एक साल के चार्ट्स देखो कितने अप एंड डाउन हमको नज़र आ रहे हैं इसके अंदर। तो ये है वन फोर्टी नाइन का जब ये 2021 में ये भाव है, उसके बाद ये देखो 140 से यहाँ पर 174 गया था, वहाँ से फिर से ये इसने गिरावट दिखाई और ये गिरावट देखो कितनी है, तो लगभग यहाँ पर ये गिरावट है 99, 174 से 99। तो जो इन्वेस्टर 174 पे इन्वेस्टेड है उसके लिए 99 मतलब कितना ज़्यादा ये लॉस उसको देखने में लगेगा। कंपनी अच्छी है, सब कुछ अच्छा रह के भी ये प्रॉब्लम्स होता है, तो इसीलिए किसी को भी नहीं पता होता है कि कब खरीदना है। तो मोस्ट ऑफ ऐसा अगर ग्राफ दिखे या ऐसा डाउन साइड दिखे तो ही खरीदो, तो ही फ़ायदों में रहोगे, नहीं तो लॉस आपको देखने मिलेंगे, ठीक है। तो ऑलरेडी मार्केट वो टाइम पे काफ़ी गिरा था और बहुत सारे कंपनीज़ के बहुत सारे शेयर्स का भी चार्ट इसी तरीके के हमको नज़र आएंगे, लेकिन ये मौका होता है हमेशा देखो अच्छे स्टॉक को नीचे के भाव पे ख़रीदने का ये हमेशा मौका रहता है, जब करेक्शन आए तो ख़रीदना चाहिए। तो एक साल में ये मिला था, फिर देखो जिसने वो 99 पे लिया उसको बेचने के लिए कितने मिल गया 136 पे, तो ठीक है ना, तीस तीस पैंतीस टका आपको ईजिली मिल जाते हैं ये रिटर्न्स। तो इस तरीके के लोग रिटर्न डाउन पे ख़रीद के, अगर हाई पे ख़रीदने वाला ये रिटर्न नहीं कमा पाता है क्योंकि उसको एवरेज करने में ही टाइम चला जाता है, तो ये एक प्रॉब्लम हो जाता है। तीन साल की बात करेंगे तो देखो तीन साल में किस तरीके के रिटर्न रहे हैं, और यहाँ पर देख लो ये लगभग 129, फिर 129 से ये नीचे आया और उसके बाद यहाँ पर देखो ये तीन साल के अंदर इसने हाई मारा था 193, 193 का हाई है ये, ठीक है, 4 जून 2021। उसके बाद देखो 193 से काफ़ी शेयर गिर भी गया था, ठीक है। तो ये अप एंड डाउन देखो काफ़ी करता ही है। और अगर पाँच साल की बात करेंगे तो पाँच साल में भी देखो किस तरीके का परफॉर्मेंस किया है इसने। तो यहाँ पर आपको देखने मिलेगा ये वन फिफ्टी एट है और 158 से ये शेयर देखो ऊपर गया है, फिर यहाँ पर थोड़ा डाउन आया, फिर ऊपर गया डाउन ये, फिर उसके बाद ये नीचे आ गया है, ठीक है। तो ये शेयर में भी जो जिसी ने, जिस किसी ने भी ये टाइम पे ख़रीदा 2018 के टाइम पे, तो उनको गिरावट ज़्यादा देखने मिली, बट थोड़ा बहुत अप डाउन। फिर ये इस तरीके का परफॉर्मेंस क्यों होता है, तो मोस्ट ऑफ मार्केट भी एक वजह होती है और उसके सेल्स भी वजह होती है। तो हमेशा कोई भी शेयर में सेल्स परफॉर्मेंस ही अच्छा होना चाहिए, नहीं तो इस तरीके के चार्ट बन जाते हैं। और अगर 10 साल की बात करेंगे तो 10 साल में देखो किस तरीके का चार्ट रहे, तो इसमें भी अप एंड डाउन काफ़ी रहा है। तो यहाँ पर देखो ये जो भाव नज़र आ रहा है हमको, एक टाइम पे 179 का था देखो 2012 के टाइम पे, और अभी देखो कितना है, 2012 से कोई इन्वेस्टेड रहेगा तो उसके लिए ये फ़ायदा है या नुकसान है ये मुझे बता देना आप, ठीक है। तो यहाँ पर 132 ये यहाँ के रिटर्न्स है, तो देखो कुछ यहाँ पर फ़ायदा हुआ नहीं है। तो इन्वेस्टर इतने साल से 10 साल से भी इन्वेस्टेड है तो वो भी लॉस करता है। तो लॉन्ग टर्म के लिए इसी से पता चल जाता है कि शेयर अच्छा है या नहीं है। तो मुझे कुछ बताने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, क्योंकि ये टाइम पे भी हर किसी ने सोचा कि यार ये ये अच्छा कंपनी लग रहा है, इसमें मैं इन्वेस्ट कर लूँ, ये दस साल बाद इतना हो जाएगा उतना हो जाएगा, सब प्रिडिक्ट करके पहले ही बैठ जाते हैं। लेकिन वहाँ से वो चीज़ें सही नहीं होती है, सच नहीं होती। तो ये है रियल मार्केट और यही चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि नॉर्मली जो आप सोचते हो उतना ईजीली चीज़ें नहीं होती है। तो ये शेयर में मेरी इन्वेस्टमेंट कब थी ये अभी मैं बता देता हूँ, क्योंकि ये शेयर का मेरा भी खुद का भी एक्सपीरियंस है और मैं भी इसमें इन्वेस्टेड था, इसीलिए मैं बनाता हूँ। और मोस्ट ऑफ मैं मेरे ही शेयर्स के बारे में बात करता हूँ जिसमें मैंने प्रॉफिट किए हैं या जो मेरे अभी पोर्टफोलियो में है। तो मैं मेरी जर्नी भी बताना चाहता हूँ और ये मेरा रिकॉर्ड भी रखना चाहता हूँ, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट है कि मेरे रिकॉर्ड के लिए मैं तो सबसे पहले ये वीडियोस बनाना चालू किया मैंने कि मेरा रिकॉर्ड हमेशा के लिए, और कुछ लोगों को जिसको लगता है कि किसी कंपनी के बारे में जानना है तो उनके लिए मैं ये चीज़ें कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर NMDC को देखो मैंने ख़रीदा, लगभग मैंने इसमें 2015 से इसमें इन्वेस्ट करना स्टार्ट किया था। तो दे, देखो नवंबर नाइन नवंबर 2015 में मेरी इन्वेस्टमेंट रही है इसमें। तो नवंबर 2015, ठीक है, तो यहाँ पर नवंबर 2015 से मेरी इन्वेस्टमेंट रही है और वहाँ से ये शेयर देखो, और वो टाइम पे मैंने ये शेयर को ख़रीदा था लगभग 94 के भाव पे, 94, यहाँ पर ये 94 देखो मैंने सही टाइम पे एंट्री की, यहाँ पर कोई ख़राब नहीं था, लेकिन देखो गिरावट में सही टाइम पे मैंने ख़रीदा ये शेयर को, अच्छा शेयर लग रहा है करके, ठीक है। और उसके बाद ये शेयर को मैंने बेचा 7 अप्रैल 2016 को 102 के भाव पे, ठीक है, 7 अप्रैल 2016 को मैंने बेच दिया यहाँ पर, और एक सौ यहाँ पर 102 के भाव पे, यानी मैंने लगभग ये कंपनी से लगभग सात आठ रुपये या नौ रुपये का प्रॉफिट कुछ लिया मैंने ये कंपनी से पर शेयर के हिसाब से, ठीक है। तो जितने शेयर्स थे उतना मुझे प्रॉफिट हुआ। और फिर उसके बाद फिर मैंने दोबारा इसमें एंट्री की, तो एक मेरा जर्नी रहा कि एक साल मैंने इसको होल्ड किया, एक साल या कुछ छः महीने छः सात महीने किया, क्योंकि सात अप्रैल 2016 को मैंने बेचा। तो शॉर्ट टर्म में मैंने कुछ रिटर्न्स लिए, इतने ज़्यादा रिटर्न्स नहीं है वो, लेकिन उसके बाद ये शेयर देखो मैंने बेचने के बाद ये शेयर को मैं देख रहा हूँ, लगभग 2018 में मेरी नज़र गई ये शेयर के ऊपर और तभी ये शेयर का भाव देखो क्या था, ठीक है। तो यहाँ पर ये शेयर का भाव बन गया था, यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, तो लगभग ये शेयर का भाव बन गया था 2018 में डेढ़ सौ के भाव पे ये शेयर मिल रहा था और मैंने इसको 153 में 2018 में भी ख़रीदा, ठीक है। तो 2015 के बाद 2018 में मैंने ये शेयर को ख़रीदा, 153 के भाव पे मेरी एंट्री हो गई, ठीक है। और आ, मैंने इसको कौन से टाइम पे ख़रीदा था, लगभग जनवरी चार जनवरी 2018 में ख़रीदा। उसके बाद ये शेयर में देखो किस तरीके का परफॉर्म रहा, मैंने ख़रीदा, उसके बाद शेयर देखो मुझे लगा कि यार सही टाइम है और अब जाएगा और कुछ रिटर्न ले लूँगा, लेकिन मेरा डिसीज़न रॉन्ग हो गया और वहाँ से शेयर काफ़ी डाउन आ गया। तो ये होता है, देखो पहले मैंने प्रॉफिट किया था ये शेयर में, फिर बाद में मैंने लॉस किया, तो ये हर किसी के साथ हो सकता है, तो ये चीज़ मेरे साथ भी हुई थी। तो लेकिन इससे क्या सीखने मिला कि ऐसे इसमें हमको क्या करना चाहिए कि ज़्यादा उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर मुझे जस्ट इतना ही बताना है कि आप किसी भी अच्छे शेयर में भी लॉन्ग टर्म के लिए रहते हो, लेकिन वो जो इसकी हिस्ट्री जो होती है, इसके जो चार्ट्स होते हैं, उससे आपको पता चल सकता है कि वो लॉन्ग टर्म में अच्छा है या बुरा है, ठीक है। तो जिस तरीके से यहाँ पर इन्वेस्ट करने वाला सोचेगा कि मुझे लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे, लेकिन वो नहीं मिलते, तो इस तरीके का होता है उसके साथ। तो सेम चीज़ें मेरे साथ भी हुई थी, ये तो मैंने आपको बता दिया। और ये शेयर में से मैं निकला कितने पे और ये कितना तक डाउन आया था, तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो लगभग देखो मैंने 153 के आसपास की मेरी जो बाइंग थी, उसके बाद ये शेयर काफ़ी टाइम इसको मैंने होल्ड करने के बाद, ठीक है, तो काफ़ी टाइम इसको होल्ड किया और लगभग ये यहाँ पर ये जो 2018 से मैंने इसको होल्ड करना चालू किया, यानी यहाँ पर मैंने जो बाइंग किया, ठीक है, तो वहाँ से ये शेयर का भाव देखो कितना हुआ था। तो ये जो भाव हमको नज़र आ रहा है 75, यानी मैंने 50% का लॉस इसमें देखा, ठीक है। तो 75, 153 का अगर 75 होता है तो यानी 50% का लॉस। और फिर भी ये शेयर में मैं टिका रहा क्योंकि मुझे पता है कि आज नहीं तो कल मेरा भाव आ जाएगा, लेकिन उसके लिए और भी मेहनत करनी पड़ती है कि और भी चीज़ें करनी पड़ती है कि ये शेयर को अच्छे प्रॉफिट में लाना है तो और भी शेयर्स ख़रीदने पड़ते हैं। तो मैंने इसमें और ख़रीदा, जब ये 70 के भाव पे भी था, 90 के भाव पे था, सभी भाव पे मैंने थोड़े थोड़े क्वांटिटीज़ ख़रीदी। और यहाँ पर कंटिन्यू में ख़रीदते जाने के बाद यहाँ पर देखो जो फिर उसके बाद ये हर जगह मैंने ख़रीदा, फिर उसके बाद ये शेयर को मैंने बेचा और ये बेचा कब मैंने, 4 जनवरी 2021 को, ठीक है। तो 121 के भाव पे मैंने बेच दिया इसको, ठीक है, 4 जनवरी 2021 में, ठीक है, 4 जनवरी यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर मैंने बेच दिया। ये जो हाई था आसपास का, तो 121 के भाव पे मैंने बेच दिया इसको। लेकिन यहाँ इससे भी आगे गया, देखो मुझे बताना है, झूठ बोलना है तो ये सारी चीज़ें मैं बोल सकता हूँ, मैंने इतना कमाया उतना कमाया, लेकिन मैं मेरा मिनिमम रिटर्न जो भी है, मैं मुझे रियलिटी बताने का शौक़ है। और यही है कि लोगों को रियलिटी नहीं ज़्यादा मसाला मार के ये चीज़ें बताएगी तो उतनी चीज़ें पसंद आती है, लेकिन मुझे रियल रहना पसंद है। तो चाहे लोग देखें ना देखें, लेकिन मैं मेरी रियलिटी दिखाना पसंद करता हूँ। तो यहाँ पर यही है कि ये शेयर देखो उसके बाद भी काफ़ी अच्छा गया था, 193 तक गया था, लेकिन मैंने जो ये भाव लिया था वहाँ से मुझे ये शेयर में जो देखने मिला उस हिसाब से मैंने सोच लिया कि ये शेयर से अभी निकलना ही ठीक है, जो जितने रिटर्न्स मिलते निक, निकाल लेते हैं, को, कोई अच्छे शेयर्स में इन्वेस्ट करेंगे। तो ये एक आदत लगा ली। और बहुत सारे शेयर्स जो थे मेरे ऑलरेडी कोविड के बाद काफ़ी शेयर्स जो डाउन में चल रहे थे उनको भी मैंने मुझे एवरेज करना था, फटाफट इसी तरीके से निकालने थे। इस वजह से मैंने ये सारे जो लॉन्ग टर्म के शेयर्स चल रहे थे जिसमें कुछ ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हो रहा था, उल्टा लॉस दिख रहा था, तो सारे शेयर्स को देखो 50% का लॉस कवर करके पहले 50% कवर हुए, ठीक है। 50% अगर 75 का अगर शेयर हो जाता है इसका मतलब है उसको 100% बढ़ना पड़ता है। अगर ये दिमाग में लगा लो 75 को फिर से डेढ़ सौ बनना है, ठीक है, तो डेढ़ सौ बनना है इसका मतलब उसको 100% बढ़ना पड़ता है। तो 100% तो गेन पहला करो, फिर उसके बाद वो आगे बढ़ेगा। तो इससे अच्छा हम उसमें एवरेज करके हमारा प्राइस नीचे लाए, तो ये चीज़ें मैं करता हूँ और उससे बेटर रिटर्न्स लेता हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से रिटर्न्स फिर मैंने लिए हैं और वहाँ से फिर मेरे ये शेयर्स में बेचने के बाद दूसरे शेयर्स में इन्वेस्ट किया और वहाँ से फिर कंटिन्यूसली हर एक शेयर में मैं प्रॉफिट लेता ही हूँ और किसी भी शेयर्स को मैं छोड़ता नहीं हूँ। और अगर कोई कंपनी बंद होगी तो ही मेरा लॉस होगा, नहीं तो कोई भी कंपनी अगर बंद नहीं होती तो मैं वो शेयर से प्रॉफिट लेके ही रहता हूँ, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म ज़्यादा अच्छे शेयर्स को ही करता हूँ, काफ़ी अच्छा होना चाहिए, लेकिन कैसे अच्छा या बुरा ये जानेंगे हम। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लो, पॉजिटिव चीज़ें इसमें काफ़ी है, यहाँ पर आप पढ़ सकते हो सारी चीज़ें। तो इसका सी ए जी आर अच्छा है, इसका डिविडेंड अच्छा है, इसका बुक वैल्यू अच्छा है, ठीक है, तो डिविडेंड पे आउट अच्छा है, तो ये सारी चीज़ें अच्छे, डेटर्स डेज अच्छे हैं। लेकिन यहाँ पर प्रमोटर की होल्डिंग डिक्रीज़ हुई है 11% से, तो अच्छी चीज़ें काफ़ी है, बुरी चीज़ें ख़राब है, कम है। और यहाँ पर N M D C third number पे आती है। और यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो कोल, वेदांता और के आई ओ सी एल, G M D C, यहाँ पर देखो NMDC third पे और बाकी ये कंपनी नीचे है। और मोस्ट ऑफ इसमें तो गवर्नमेंट के कंपनीज ज़्यादा है, तो थर्ड नंबर पे इसके मार्केट कैपिटल की वजह से, और सबसे ज़्यादा डिविडेंड ये भी देती है और वेदांता उससे ज़्यादा डिविडेंड। तो मोस्ट ऑफ जो गवर्नमेंट कंपनीज है वो अच्छे डिविडेंड देती है और डिविडेंड कमाने के लिए लोग इन्वेस्ट भी करके रखते हैं, ठीक है। क्वार्टरली रिजल्ट्स देखो किस तरीके के हैं, तो क्वार्टरली रिजल्ट्स भी यहाँ पर देखो 3200 करोड़ का 2019 में किया और यहाँ पर 4700 करोड़ का किया। और यहाँ पर देखो नेट प्रॉफिट ग्यारह सौ, साढ़े ग्यारह सौ का किया, यहाँ पर साढ़े चौदह सौ का प्रॉफिट किया है कंपनी ने नेट प्रॉफिट। तो यहाँ पर तो कुछ ज़्यादा यहाँ पर इंप्रूवमेंट हमको देखने नहीं मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर एक अच्छी बात है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कंपनी का काफ़ी अच्छा है और अच्छा ही रहा है, प्रॉफिट मार्जिन काफ़ी अच्छा है, ब्याज कम देना पड़ता है कंपनी को और प्रॉफिट काफ़ी अच्छा कमा लेती है, ठीक है। तो प्रॉफिटेबिलिटी कंपनी की अच्छी है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा हमको गिरावट हमको देखने मिलती है। जैसे ये 3000 करोड़ का भी कर रही थी, अभी यहाँ पर देखो 1400 करोड़ तक कंपनी का मतलब प्रॉफिट भी आधा हो चुका है। तो ये ये चीज़ ख़राब है, इस वजह से थोड़ा अप एंड डाउन चलते रहता है कंपनी में। और प्रॉफिट एंड लॉस में देखो 2011 से लेके 2022 तक यहाँ पर देखो सेल्स 11,000 करोड़ के है और यहाँ पर 25,000 करोड़ के कंपनी के सेल्स है। और सेल्स देखो डबल हो गए हैं 10-11 साल में। और प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पर भी थोड़ा कम होते गया है, लेकिन प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा ही है। और यहाँ पर नेट प्रॉफिट भी देख लो काफ़ी बढ़ा हुआ ही है। यहाँ पर नेट प्रॉफिट फ़िलहाल तो ईयरली नेट प्रॉफिट काफ़ी अच्छा है, तो ये चीज़ अच्छी है, ठीक है। और टीटीएम भी काफ़ी अच्छा चल रहा है ये। और यहाँ पर देखो सी ए जी आर ख़राब है, इसका सी ए जी आर ये चीज़ ख़राब है, तो ये चीज़ ख़राब होने की वजह से लॉन्ग टर्म वाला कोई कमा नहीं पाया इसके अंदर, ठीक है। लॉन्ग टर्म से कोई भी यहाँ ये कंपनी के अंदर है वो कमा नहीं पाया इसके अंदर। और बैलेंस शीट देख लो, बैलेंस शीट में इसमें जो इसके पहले स्टार्टिंग में देखो बोरोइंग काफ़ी कम थी, ज़ीरो था, और उसके बाद चौदह सौ पंद्रह सौ करोड़ का कंपनी ने लोन लिया, फिर उसके बाद वो भी चुका दिया, फिर पाँच सौ करोड़ लिया, फिर थ्री सिक्सटी फोर हुआ, फिर वो बाद में देखो चुकाते गई है, फिर बाद में और लिया, फिर दो हज़ार करोड़ का लोन लिया, फिर अभी तीन साढ़े तीन हज़ार करोड़ का कंपनी पे लोन है, ठीक है। रिजर्व में भी काफ़ी अच्छा पैसा है कंपनी के पास, तो कंपनी देखो गवर्नमेंट कंपनी है तो टेंशन की बात नहीं है। और अगर हम इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे तो शेयर होल्डिंग भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर देखो प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पर आपको नज़र आएगी, ठीक है। तो प्रमोटर की होल्डिंग थोड़ी डिक्रीज़ हुई है, लेकिन प्रमोटर आज भी अच्छे खासे होल्डिंग पे बैठे हैं। और फॉरेन के इन्वेस्टर भी यहाँ पर देखो अच्छा होल्डिंग उनका भी है, लगभग छः परसेंट तक उनका भी होल्डिंग है। डीआईएस का भी अच्छा खासा बीस परसेंट तक होल्डिंग है। और पब्लिक का इसमें होल्डिंग कम है, ठीक है। पब्लिक थोड़ा दूर है ये शेयर से, फिर भी यहाँ पर बड़े बड़े इन्वेस्टर का ज़्यादा पैसा है क्योंकि डिविडेंड खाने मिलता है, साथ में जब रिटर्न देगा तब देगा और अच्छे रिटर्न्स दे देगा, ठीक है। तो फ़िलहाल ये तो मुझे मेरे हिसाब से मेरी जर्नी जो मैंने बताई है उस हिसाब से मुझे जो रिटर्न्स मिले वो तो मैंने बता दिए, लेकिन जो भी और इसको डाउन पे ख़रीदता है वो अच्छे मल्टीबैगर रिटर्न ले लेता है, जैसे आधे भाव का यहाँ पर डबल हो सकता है या ट्रिपल हो सकता है, ठीक है। मोस्ट ऑफ तो डबल ही होता है, देखो सेवेंटी फाइव का डबल डेढ़ सौ होता है, तो लगभग डबल करने के हिसाब से। और गवर्नमेंट कंपनीज़ में रिटर्न इतने फास्ट नहीं होते, थोड़े स्लो ही होते हैं। ये मेरा एक्सपीरियंस है, ये मैं मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से बता रहा हूँ। और बाकी आपको इन्वेस्ट करना है नहीं करना ये आपका डिसीज़न होना चाहिए। तो मेरे हिसाब से ये शेयर में देखो मेरी जो जर्नी रही है मैंने बताई है, और कंपनी आपको अभी सोचना है कि ये कंपनी में इन्वेस्ट करना है नहीं करना है, लेकिन मैं ये कंपनी में तो हूँ नहीं, और इसमें से जो भी मैंने प्रॉफिट लिया वो मैंने आपको बता दिया कितने परसेंटेज लिया, और मैं परफॉर्मेंस दिखाना पसंद करता हूँ। बाकी चीज़ें बता के कोई मतलब नहीं है क्योंकि वो चीज़ आपको मिलने वाली नहीं है और ना आपसे मुझे कुछ मिलने वाला है, ठीक है। तो सिंपल है कि आपको सीखने पे फोकस करना है और मेरा काम है मेरा रिकॉर्ड रखना और आपको जो भी चीज़ें मेरे एक्सपीरियंस शेयर करना। तो वीडियो अच्छा लगा है और यहाँ पर अच्छा लगा है तो ज़रूर सब्सक्राइब करो और लाइक भी किया करो, कमेंट किया करो, दोस्तों के साथ शेयर किया करो। Thank you very much for watching video. Thank you, bye bye.